भारतीय आयकर अधिनियम 1961 की धारा 80 डी स्वास्थ्य बीमा पॉलिसियों के लिए भुगतान किए गए प्रीमियम के लिए कटौती प्रदान करती है। यह भारत में धारा 80 डी के तहत आयकर छूट प्रदान करता है। व्यक्ति और हिंदू अविभाजित परिवार एचयूएफ धारा 80 डी के तहत कटौती का दावा करने के पात्र हैं। यह कटौती स्वयं, जीवन साथी, आश्रित बच्चों और माता पिता के लिए स्वास्थ्य बीमा पॉलिसियों के लिए भुगतान किए गए प्रीमियम के लिए उपलब्ध है। इसके अतिरिक्त स्वयं, परिवार के सदस्यों और माता पिता के लिए निवारक स्वास्थ्य जांच के लिए किए गए खर्चों के लिए पाँच हजार रुपये तक की कटौती की अनुमति है। यह धारा 80 डी के तहत प्रदान की गई समग्र सीमा के भीतर है। धारा 80 डी के तहत दावा की जा सकने वाली अधिकतम कटौती बीमित व्यक्ति की आयु और पॉलिसी के प्रकार के आधार पर भिन्न होती है। स्वयं पति या पत्नी और आश्रित बच्चों के लिए स्वास्थ्य बीमा के लिए भुगतान किए गए प्रीमियम की कटौती सीमा पच्चीस हजार रुपये प्रति वर्ष है। साठ वर्ष से कम आयु के व्यक्तियों के लिए यह सीमा बढ़कर पचास हजार रुपये हो जाती है, यदि माता पिता के लिए भी प्रीमियम का भुगतान किया जाता है। यदि बीमित व्यक्ति या उनके माता पिता वरिष्ठ नागरिक साठ वर्ष या उससे अधिक आयु हैं, तो अधिकतम कटौती सीमा एक लाख रुपए है, जिसमें स्वयं, जीवन साथी, आश्रित बच्चों और माता पिता के लिए भुगतान किए गए प्रीमियम शामिल हैं। धारा 80 डी के तहत कवर किए गए परिवार में शामिल हैं। स्वयं, जीवन साथी, आश्रित बच्चे, माता पिता, चाहे आश्रित हो या नहीं। धारा 80 डी के तहत कटौती भुगतान के आधार पर उपलब्ध है, अर्थात प्रीमियम का भुगतान उस वित्तीय वर्ष के दौरान किया जाना चाहिए जिसके लिए कटौती का दावा किया गया है। स्वास्थ्य बीमा प्रीमियम के लिए नकद में किए गए भुगतान धारा 80 डी के तहत कटौती के लिए पात्र नहीं है। प्रीमियम का भुगतान बैंकिंग चैनलों जैसे cheque, demand draft, debit card या क्रेडिट कार्ड के माध्यम से किया जाना चाहिए। कटौती इस बात पर ध्यान दिए बिना उपलब्ध है कि पॉलिसी धारक या बीमित व्यक्ति चिकित्सा व्यय के लिए प्रतिपूर्ति का दावा करता है या नहीं।
इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
भारतीय आयकर अधिनियम 1961 की धारा 80 डी स्वास्थ्य बीमा पॉलिसियों के लिए भुगतान किए गए।
इस तरह की और वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें। इस।